सतना शिरी वाहे गुरू साहिब जीयो परम सनमानियो गुरूरू गुरू खाल्सा सासंगजी वाहे गुरू जी का खाल्सा वाहे गुरू जी की फते चार पदारत अश्ट महा सिद काम तेन पारजात हर हर रुख नानक सरन गही सुक सागर जनम मरन फिर गर्ब नतुख सत्गुरू पंचम पाशाजी फरमों देहन के जगर्दे जीव चार पदार्था अठा रिदियां सिदियां काम तेन गव स्वर्गा दे पारजा द्रखत दी इच्छा करदे हन क्योंकि एह पदारत उत्तम गिने गए हन पर सत्गुरू जी आखदे हन जीनाने हरी दानाम जपया है ओनानू पदार्था विचों भी काटाना पया तेसव नाल ही जनम मरन भी कट्या गया जेड़े पगतीवा लगदे हन माया दे पदारत उना दे पिछे कोमदे फिर दे हन पगत नाम देव जी ने तान नाम दी एन्नी उस्तत कीती है के उना मताबक पतत भी पवितर हो जान दे हन कौन को कलंक रहे ओ राम नाम लेत ही पतित पवित भाए राम कहत ही सो राम नाम जपन वालें दा ऐसा जास हुंदा है पगत कबीर जी दा जास वी सारी कांशी विच फैल्या होया सी अच्छों तक के अनेका लोडवांद पुर्षवी जादोना कोल जान दे ता कोज ना कोज प्रापत करके ओंदे सा कई वरी कबीर साहब महादाने भी बन जाया कर दे सा जदो कबीर जी दे पास संत सादू ओंदे ता अननु बड़े प्रेम अते शर्दा नाळ पोजन चकोंदे कदी-कदी जेवना दे मानदी मौल हुंदी ता सादू अनु कपड़ा भी दान कर दन दे सा राजे हरीश्चंद्र वर्गा ओनाने परोपकार करना ते हर वस्तुनू प्रबुदी वस्तु सम्यना ही अपना तरम बनाले आसी कई पंडत कई वरी कबीर जी दी प्रिख्याकार्न वास्ते आजाया कर दे सान पर पारपरम दी किरपा नाल ओनानु कदे भी कोई काड नहीं सी ओंदी कबीर जी कर्त करदे सान कपड़ा बुनदे ते मोड़ उसनू बजार लेके जानदे सान ओथो कपड़ तो चीजां वटा के लेके ओंदे सा एक वरी कपड़ा लेके बजार गए उस वेले शायद पर्मात्मा ने आपने पगंती परक करनी सी एक सादू कबीर जी दे अग्ये भजारवे जाके खणया कीता ओह गरीबडा जहा सादू सी उस दी शकल सूरत मरे वर्गी सी उसने आजजी नाड आख्या हे पाई मैंनू तानटा कणवास ते बस्तर चाईदे हान पगत कबीर जी ने ओदेवाल वेख्या हो पाले नाड ठरू-ठरू कार रहा सी कबीर जी दे मान वेच दया आई आखन लगे केडा बस्तर चाईदा है सादू बोल्या पगता मैंनू सारे बस्तर चाईदे हन जिनविच तोती कुड़ता चादरा इस सारे चाईदे हन मेरे कोल नाता तोती है ना कुड़ता है ना चादरा है इसलिए मैंनू सारे बस्तर चाईदे हन कबीर साहब ने कहा सारा थान लेगा पगत कबीर जी तो इयों सुनके ओ सादू केंदा मेनू होर की चाईदा है प्रभू तेरे सारे पड़ दे टकेगा किन्ने चरतों मैं नगा फिर रहा सां कबीर साहम ने कहा राम ने जो दिता है सो लाजा राम दा दिता ही वर्त दे हां ते लोड बंदा नू दे छट दे हां राम ही सब दा दाता है पगत कबीर जीने सारा थान सादू दे हवाले कर दता ते आप जारवल चले गए कारवास ते आटा क्यो ते गुड लेके जाना सी चिंता करन लगे के होन ओह की करन किस वस्तू नाड ओह चीजां खरीदन पैसे ता ओना कोड नहीं सान इसलिए ओना दे मानवेच आया जिमे राम दी इच्छा ए आख के आपने कारवाल खाली हद चल पए मन विच राम नाम जापदे गए कबीर जी जोदकार पुझे ता ओना दी माता ने आख्या बेटा तुसा कपड़ा था थोड़ा जेहा बुणया सी पर चीजां कार बहुत लेके पेज़ितियां हन आटा गोड़ते के ओता दो महिने नी मुकणा किन्ना कमुल बटया गया अपनी मादी जुबनों ए सुनके कबीर जी बहुत हैरान होई ओना ने जानेया के कारों देया देर हो गई है ते माता जी गुसे नाड आखरे है हन और कोई गल नहीं बिना कोई बोले दे अंदर लांग गए जदो कार अंदर लांग के विख्या ता साच मुछी आटा के ओ ते गोड़ पया विखके बहुत हैरान होई ओस वड़े ओनानु सुदा में ते शिरी कृशन जी दी साखी जेते आगई राजे बल ते गरीब ब्रामण दी कथा दा ख्याल करके मन ही मन परसन हो गए हे राम तेरे रंगानु तू ही जानदा है ये आख के रामदा जस करन लग पए कबीर जी होन ऐसी दशा वेच पोज गए जदो के नाम सिम्रन ते सादू संता दी संकतो बिणा और किसे तंदेनू हाथ नहीं सिलोंदे ओना ने पगवा वेच तारन कर लिया गाल वेच माला पा लई ते खड़ताला लेके बिशन पदे जांपजन गौन लगे पगद कबीर जी दे जीवन दा निशाना बन गया जिम्य के पगजी ने अपनी बाणी वेच लिखया है संत मिलै किछ सुनिया कही है मिलै असंत मस्ट कर रही है बाबा बोलना क्या कही है जैसे राम नाम रव रही है संतन स्यों बोले उपकारी, मुरक्स्यों बोले चाखमारी, बोलत बोलत बड़े विकारा, बिन बोले क्या करे विचारा, कहो कबीर छूचा कट बोला, पर्या होए सो कब होना डोला जिस दा पावर थे है, के जीवन दा लाब एहो है, के जो दो कोई संत महात्मा गुणी गयानी मिले, ता उस दे कोड़ बैठके, कुझ सुन दे, अते समझ दे रहे, ते जे कोई आप तो कट गयान वाला होए, ता उसनो कुझ ना कुझ दसिये, पर जे माड़ी संगत होए, ता अपने नाम, जा जासदा बोलना बुलाए, ते ओसे राम नाम वेच्छी, मस्त रेना ठीक है, संता नाल मिलन ते उपकारी बनीदा है, पाव के संत, सेवा, निकी, ते तरम करम दस्देहन, पर जे मूर्ख नाल बोलन लग पए, ता सेर्ख पोंटों बिना, कुझ भी ठीक नहीं, आम अखोत है, कि एक मुर्ख खाली कडेवां, बहुत बोलता है, ते जेडा ग्यान रूपी जाल नाल परया हुंदा है, ओह काट बोलता है, पाव के ग्यानी पुर्ष काले नहीं पेंदे, तीरे विवान हुंदे हन, इसलई संत सादू नाल संगत कीतेयां, पाकुर द्वारा सी, कई बारी ऐसी पीड लग जान दी, के सारा सारा देन सत संग हुंदा रेंदा, एक दिन बहुत सारे बैरागी सादू, के ते ओं फिर दे फिरांदे, पगत कबीर जीदे दर्शन कर आ गए, क्योंकि सारे कांशी शहर विच इस गल्दी चर्चा सी, के प पगत कबीर नाम दा जुलाहा विश्नु अवतार है, ते उस दे मुखार बेंतों निकले होया बचन सदा सत हुंदा है, एसलई ओह सादू सत संग करके जद निहाल हुए, ता पगत कबीर जी ने ओना नू पोजन वासते पैसे, ते बस्तर आदग देते, ता ओह सादू कबी ते नीच जाती चो उठके पोनदान करे, ए ठीक नहीं के ब्रामना दा तरम ते ब्रामना दी पूजा खतम हो जाए, ओ लोग कांशी दे गलियां विच पगत कबीर जी दे निंदा करन लगे, निंदा सुनके पगत कबीर जी दे पगत बड़े गुसे विच आए, ते ओना न पचन कीता। निंदक लो रहा है, निंदा हमरी प्रेम प्यार, निंदा हमरा करे उधार, जन कबीर को निंदा सार, निंदक डूबा, हम उतरे पार। इस शबद दा पावर्थ ए है के हे मित्र जनों, जिड़े लोग निंदा कर दे हन, ओना नो निंदा करन देो, क्योंकि पाई निंदा म होवे उस दे मन वेच हंकार नहीं होदा ते निंदा होण नाल बैकुंठ जाईदा है क्योंकि आंत वेच निंदा डोब जाएगी ते असी पार चले जावाँगे पाव के निंदा करनवडा सदा चूठा असरे हुंदा है इसले निंदक नू मुदी खानी पेंदी है इस तरह एक दन ब्रह्मनी कठे होके पगत कबीर जी दे पास आये ओना दी इच्छा सी के कबीर जी नो जलील किता जाए पाव बहुत सारे ब्रह्मना नू गरीब जुलाहा पला के में पोजन कराएगा एसला करके ओ कबीर जी दे कारपुजे ते बड़े गुसे नाल बोले तू पगत कबीर जी ए सुन के मुस्कुराए ते बोले चंगा जे मेरे राम जी दी एहो इच्छा है ता ऐसा ही हो जाएगा आओ बैठो तू सानू पोजन चिकाया जावेगा गरीबानू जो कुछ पगवान बक्षदा है ओ ओ हो कुछ ही वंडी जा दे हैं पगवान दे कर किसे परकारदा काटा नहीं मेरा मोहन सदा मेरा ख्याल रखदा है बच्चे कॉलों कुलाह दिया हन ता बक्षदा है तुसानू कब रोणानी चाईदा ना गुसा करना जाईदा है तुसी ता पूजय ब्रहमन हो तुसा दी सेवा करना ता हर प्राणी दा हक है सो आओ चर्ण तो वो ते बैठो पगत कबीर जी दियां गल्ना सुनके ब्रामन एकता हैरान होए दूसरे खोश बड़े होए के कबीर कोड़ पोजंच कोण वास्ते कोई साधन नहीं है ते एहे असानू बठा रहा है जरूर ही इस दा मुखाल उड़ा के इस दी नरादरी करांगे ए सोच के ओ सा कबराई ते कबीर जी नो साध के अखन लगी एतु सां कील्यीता कबीर जी ने कहा क Ary किगल ईनिकबराई होई क्यों है माई लोई ये कहा कबरामा नाता की करां करता कुझ नहीं है ते तुसी एना नो पोजवासते बठा लया है कबीर जी ने कहा मैं नहीं बठाया मैं बठोन वड़ा कौन हा ये ता सब मेरे रामदी महिमा है उसने कोई खेड रची है अपनी खेड आप पे ही देखेगा अंदर चलो ते मैं सारे ब्रह्मना देहात सुचे करूंदा हा माता लोई ने कहा अगे की रखोंगे निरा राम नाम पगत कबीर जी ने कहा तान हो लोई जी तान हो जो तुसा साच आख्या राम नाम ही एना दे अगे रखांगा सारा प्रताफता राम नाम दा है कोरे कड़े विच मैं मठ्याई लिया के रखी सी बैरागी साथ उनू पोजन करोना सी ओहो ओन तो पहला ही अलोप हो गया ओहो मठ्याई ही एना नुछ गाद अंदे हां माता लोई ने कहा वा राम दे पगत ए आख के लोई अंदर नू चली गई ता अखा मल मल के देख दी होई बड़ी हरान होई कबीर जीदे राम ने इनी माया बसारी के माई लोई नू सारा अंदर मठ्याई नाड परया होया नजर आया मन्जा फर्ष ते हर थांते मठ्याई नाड परे होय थार रखे होय सन ते हर एक वर कुते लिख्या सी राम नाम माय लोई डर के बाहर हो गई खुशी नाड़ों उसनों हैरानी बहुत होई माय लोई ने कबीर जी दी बहुत महमा देखी होई सी फिर वीप लेखे विच आ जाया करदी सी मायादा पड़दा पासे नहीं सी होंदा ओह चोड़ा खा जान दी सी कबीर जी ने अपने चेले आं ते शर्दालू पुर्शानों अवाज दती जदों ओहो आये ते ओना नू कहा अंदर जाओ ते थाल जोके लियाओ राम नाम दा पोजन कराओ ब्राम्न बहुत पुखे ते त्रहाई हान कबीर जी आ ब्राम्ना दी पंकत विच खलोते रहे ते ओना दे शर्दालू अंदरों थाल ले आले आके ओना दे अगे रखन लगे जदों अगे रखे ता ब्राम्न बहुत हैरान ते शर्मिंदे होई थाणा उते पई वरकां उते लिख्या सी राम नाम ये देखके ओ बड़े कबर आ गए कबीर जी अपने रामनों याद कर दे होई बिलावल रागविच अपने रामदी महमा गैन करन लगे चरन कमल जाके रिदे बसे सोजन क्यों डोले देव मानों सब सुख नौनिद ताके सहज सहज जस बोले देव तब एह मत जो सब मैं पिखे कुटल गांठ जब खोले देव बारं बार माया ते अटके ले नर्जा मन तोले देव जैं हो जाए तहीं सुख पावै माया तासना चोल ले देव कहे कबीर मेरा मन मानया राम प्रीत कियो ले देव ब्रामणा ने पोजन छाकले आ ओना ने परसन होके रज के पोजन कीता पगत कबीर जी ने एक एक रुपईया दछना भी देती ते जान लगया नू बेंती कर दे रहे के ओहो खिमा कर दे जान मैं अनजान जहा बंदा ते गरीब जुलाहा हां कबीर जी दी पगती राम प्रोसा ते निर्मानता नू देखके ब्रामणा ने कबीर जी नू अगयतों बदनाम करना छड़ दता पगत कबीर जी दा एक लड़का सी जिसदा नाम कमाल सी ते एक लड़की सी जिसदा नाम कमाली सी ओना दी तरंपतनी माई लोई वी पक्तिकरन लग पई यहों सारा प्रवार प्रभू ते प्रोसा रखदा सी जै देव नामा विप सोदामा तिनको केरपा पई है अपार कहे कबीर तुम सम्रत दाते चार पदारत दे तना बार हो यहां पुल्ला चुकांदी खेमा बक्षणी जी दासनों आगया देव वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की फते